Hello friends, SAJIRITA के नए से ब्लॉग में आपका स्वागत है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रीता। फ्रेंड्स, शाम का वक्त है और शाम का अभी लगभग साढ़े चार बज रहे हैं और मैं छत के ऊपर आई हूँ। बहुत सुंदर ब्यूटीफुल नज़ारा है और तीन चार दिनों से हल्की हल्की बारिश हो रही है तो छत पे पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है। सब पेड़ पौधे के जड़ जो हैं हल्के हल्के गीले गीले हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा था छत के ऊपर आने के लिए। थोड़ी सी हल्की हल्की धूप भी निकली हुई है तो बहुत अच्छा लग रहा है। और शाम का जो इवनिंग वॉक की तैयारी पे है और मेरे बच्चे लोग जो है सब बहुत मज़े से बैठे हुए हैं, खा रहे हैं। प्रशांत ऑफिस से आते वक्त बहुत सारा बाज़ार लेके आ गए थे और ये इसमें बहुत सारे बाज़ार जो हैं हमारे बच्चे लोगों को बहुत पसंद है। जैसे अभी तो ठंड के जो सीज़न की जितने भी सब्जियां हैं लगभग सारे चीज़ें बच्चे खा लेते हैं। और स्पेशली हम लोग जो सब्जियां बनाते हैं उसके जो छिलके निकलते हैं, साग भाजी निकलती है, उसी से बच्चों का पेट भर जाता है। अभी फूल गोभी का सीज़न है, मूली का सीज़न है, सेमी है, बरबट्टी है और ये सब जो है बच्चे बहुत पसंद करते हैं। गाजर वगैरह जो है वो तो बारह महीने मिलता है, तो सीज़न खीरा है और बरबट्टी है, ये सब जो चीज़ें हैं मेरे बच्चे बराबर खाते हैं। ये तो हर सीज़न में मिलता है, लेकिन ये जो भाजियाँ हैं मेरे बच्चे को बहुत पसंद है। वो लोग स्पेशली रैबिट जो होते हैं वो लोगों को भाजियाँ बहुत पसंद है। तो अभी ठंड के सीज़न में ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि सब्जियों के साथ में जो आता है उसमें से जो वेस्ट निकलता है इनका पेट भर जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं रात का जो dinner है वो बनाना शुरू कर दी हूँ और सबसे पहले मैं बनाई हूँ ये मटर की दाल। इसको मैंने दो बार प्रेशर कुकर में सीटी आने तक उबाला है और इसमें मैंने तड़का लगाया है अदरक, थोड़ा सा जीरा, सूखा मिर्चा और तेज़पत्ता, और इसमें मैंने बहुत सारा मिर्चा डाला हुआ है। और जब ये तड़का लग गया तो मैं इसमें धनिया पत्ती डाल के उतार दी। ये बहुत अच्छा लगता है। तो रात में थोड़ा सा चावल भी बनता है ईशा के पापा के लिए और मैं यहाँ पे रोटी भी बनाती हूँ हम लोगों के लिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पुदीने की चटनी बनाने की फरमाइश हुई थी और वो कह रहे थे कि थोड़ी सी फूल गोभी के पकौड़े बनाइए, लेकिन सब्जियाँ तो है तो दोपहर की सब्जियाँ रह गई थी बहुत सारी। तो यही था हम लोगों का dinner friends. मैंने और ईशा के पापा ने भी रात का dinner हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं। तो मॉर्निंग का टाइम है, तो नेक्स्ट डे मॉर्निंग यानी आज का दिन शनिवार का दिन है। तो शनिवार को हम लोग खासकर कुछ जला हुआ खाते हैं। तो जला हुआ स्पेशली बैगन हुआ तो ये अच्छा लगता है खाने के लिए। बैगन तो हर सीज़न में ही मिलता है। तो अभी जो है ठंड की जो बैगन है वो बहुत बड़े-बड़े भी आ रहे हैं। और यहाँ हम जो है कोलकाता में गोल वाले जो बैगन होते हैं वो जलाने के लिए वो भी बहुत मिल जाते हैं और सस्ते रहते हैं इस टाइम पे। तो रोटी बैगन का भरता बहुत अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर मिक्स वेज बैठाई हूँ और उसके में पालक की जो भाजी होती है ना, मूली, आलू और सेमी के साथ में मैंने इसको पाँच फोरन का तड़का लगा के बैठा दिया है और पालक के पत्ते डाल दिए मैंने। और इसमें थोड़ा सा मैं चीनी डाल रही हूँ और इसमें भी मैं थोड़ा सा अदरक घीस के डाली थी उतारते समय और इसमें मैं थोड़ा सा भुंजा हुआ जीरा भी डाल दी हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं आज बना रही हूँ आलू फूल गोभी की सब्ज़ी जिसमें मछली डाल करके, कतला फ़िश है ये। और आज ईशा का ऑफिस में लंच है तो आज ईशा यहाँ लंच नहीं करेगी घर में, तो मैं तीन पीस ही बना रही हूँ। आज ईशा के पापा को दो टुकड़े दे दूँगी और मैं सिर्फ एक ही खाऊँगी। और यहाँ बन रहा है फूल गोभी को मैंने उबाला हुआ है पहले और मछली का ही जो भुंजा हुआ तेल बच गया था उसी में मैं इसमें सर जीरा डाल दिया है, फ़ौरन तेज़पत्ता, और इसमें मैंने फूल गोभी और आलू को डाल दिया है। इसको मैंने बॉईल किया हुआ था पहले और इसको मैंने हाथ से पीसा है जीरा और हरी मिर्ची। साथ में मैंने पैकेट से निकाला हुआ है जीरा का पाउडर, थोड़ा सा जीरा का पाउडर भी मैंने इसमें डाल दिया है। और थोड़ा सा दो टमाटर का जो टुकड़ा था वो मैंने डाल दिया है इसमें। और साइड में गर्म पानी भी बिठा के रखी थी तो जल्दी से मैं बना दी हूँ। और ये जो ग्रेवी हो गया है, उबल गए हैं, तो इसमें मछली डाल दूँगी और भूंजा हुआ जीरा जो है ये इसमें उतारते समय डालूँगी धनिया पत्ती के साथ, तो बहुत अच्छा लगेगा, सिंपली बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि तो रेगुलर तो हमारे घर में रोज़ाना मछली बनता है, लगभग वीक में रेगुलर बनती है, तो इसलिए हम बहुत ज़्यादा रिच नहीं खाते हैं। तो वैसे भी ये सब्ज़ी जो है बहुत अच्छी लगती है हम लोगों को, तो इसलिए मैं रेगुलर इससे बनाती हूँ। साथ में रखा हुआ है ये भरता, और ये भरता को मैंने प्याज, धनिया पत्ता, कच्चा मिर्ची और इस बैगन में ही मैंने एक लहसुन घुसा के रखा था जलाने के लिए कच्चा तेल से, इसको मैं अच्छे से मैश कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, प्रशांत को मैं यही चीज़ें मैं बनाकर दे दी हूँ, लेकिन बचा हुआ है अभी पनीर की सब्ज़ी बनाना। ईशा के ऑफिस में आज एक कोलीग की शादी होने वाली है कल, तो आज उन्हें दावत दी गई है ऑफिस में। तो दावत में सभी बाहर से खाना ऑर्डर किया गया है सभी के लिए, लेकिन हमारे बंगाल में तो ये एक नियम होता है कि पांच तरह की भुजिया और तरह तरह के नॉनवेज और वेज की सब्जियां बना करके सर्व की जाती हैं। तो उन उनको पनीर की सब्ज़ी ईशा के हाथ की पसंद थी, तो ईशा ने बोला कि मम्मी मैं बना के ले जाती हूँ। कोलकाता कोलकाता में इस दावत को आईबुड़ो भात बोलते हैं।
तो फ्रेंड्स,
मैं थोड़ा सा प्लेन बना रही हूँ, इसमें आज आलू नहीं डालूँगी क्योंकि ये थोड़ा मसाला ज़्यादा बनेगा। तो मैं सबसे पहले जीरा, तेज़पत्ता और उसमें एक इलायची डाली हूँ और ये मसाले में ही मैं डाली हूँ, थोड़ी सा ही जीरा डाली हूँ और गुलाब के जो दाने होते हैं, मीठे गुलाब के जो दाने होते हैं वो डाली हूँ। अदरक, लहसुन, प्याज ये सब तो डाली हूँ, थोड़ा सा जीरा धनिया भी डाली हूँ और इसमें थोड़े से सूखी मिर्ची भी डाली हूँ और इस तरह से इसको मैं भूंजने के लिए बैठा दी हूँ। और ये जब थोड़ा थोड़ा भूंजना हो जाएगा, ऑयल छोड़ेगा, तो मैं इसमें ज़रा सा पानी डालूँगी, एकदम स्लाइट सा पानी डाली हूँ, एकदम ज़्यादा नहीं। ये मसाला भूंजने लिए बस इस, उतना ही देरी तक मैं इसमें पानी डाली हूँ। और साइड में मैं मेरे लिए रोटी बना रही हूँ, तो ईशा बोली कि मम्मी ठीक है छोड़ो मैं बना देती हूँ। तो मैं।
फ्रेंड्स अभी लगभग तीन दिनों से मैं रोज़ पनीर बना रही हूँ और इसी तरह रेगुलर बन रहा है तो अलग अलग तरीके से बनाने से अच्छा ही लगता है। तो आज मैं बिल्कुल बिल्कुल ही सूखा बनाई हूँ, ऊपर से प्लेन। तो फ्रेंड्स आज का मेरा रूटीन यहीं तक ख़त्म रहा। मॉर्निंग का सारा रूटीन मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब ये सब ईशा निकल जाएगी ऑफिस के लिए तो उसका भी ये पैक कर दूँगी। तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर से कहिएगा और अगर अच्छा लगे तो मेरे साथ बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलूँगी बहुत जल्द। Bye bye friends.